तो चलिए गाइस अभी क्वेश्चन नंबर 14 देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन नंबर 14 भी। ओके, देखिए क्या बोल रहा है, a company sales its product at rupees fifteen rupees per unit. Okay, एक कंपनी है जो सेल कर रही है अपने प्रोडक्ट को कितने रुपए में, पंद्रह रुपए में। In a period if it is produces and sales eight thousand unit it incurs a loss of rupees five per unit. Okay, बोल रहा है अगर वो कंपनी एट थाउजेंड यूनिट्स का प्रोडक्शन करती है तो उसे पर यूनिट के पीछे पाँच रुपए का लॉस हो रहा है। समझ में आया? अगर वही company if the volume is raised to twenty thousand units, अगर वो अपने वॉल्यूम को बढ़ा के बीस हज़ार यूनिट्स कर देती है तो उस कंपनी को एक यूनिट के पीछे चार रुपये का प्रॉफिट हो जाएगा। और कैलकुलेट कीजिए break even point both in terms of rupees as well as in units. हमको सिर्फ बीईपी बोला निकालने के लिए रुपीज़ में और अमाउंट यूनिट्स में। बहुत इंपॉर्टेंट सम है, राइट। दिख तो रहा है बहुत छोटा मगर सबसे बड़ा सम यही है। बात समझ में आ गया? ओके, तो देखिए गाइस सबसे फर्स्ट हम लोग को क्या बोला, break even point निकालना। और break even point निकालने का फॉर्मूला क्या है मैं आपको दिखा देता हूँ। दिख रहा है, fixed cost divide by PV ratio in rupees, और यूनिट में चाहिए तो fixed cost divide by contribution per unit. ये बात समझ में आ गया? ओके, क्या गाइस क्वेश्चन में हमें fixed cost दिया है या p v ratio दिया है या कंट्रीब्यूशन ऐसा कुछ दिया है क्या? नहीं दिया है, कुछ नहीं दिया। दिख रहा है यहाँ पे कुछ भी दिया है क्या क्वेश्चन में? नहीं। तो क्वेश्चन में जो जो दिया मैं वही लिख रहा हूँ। देखिए एक मैं एट थाउजेंड यूनिट के लिए बना रहा हूँ और एक मैं ट्वेंटी थाउजेंड यूनिट्स के लिए बना रहा हूँ, ध्यान से सुनना। ओके, तो सबसे फर्स्ट आपके पास दिया सेलिंग प्राइस दिख रहा है एक, और आपको एक लॉस दिया और आपको एक प्रॉफिट दिया, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो गाइस सबसे फर्स्ट देखिए मुझे fixed cost भी निकालना है, मुझे p v ratio भी निकालना, और p v ratio निकालने के लिए तो गाइस देखिए सबसे फर्स्ट मुझे p v ratio भी निकालना पड़ेगा ना। p v ratio निकालने के लिए क्या फॉर्मूला बताइए, contribution divide by sales into hundred. अब यहाँ पे पर यूनिट में सम है, किसमें है, पर यूनिट में, तो बताइए कंट्रीब्यूशन किसमें रहेगा, पर यूनिट में। तो कंट्रीब्यूशन निकालने के लिए फॉर्मूला क्या देखें, सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट को माइनस करो, कंट्रीब्यूशन आएगा। क्या आपके पास सेलिंग प्राइस है? हाँ सर मेरे पास सेलिंग प्राइस है, पर दिख रहा है यहाँ पे फिफ्टीन रुपीज़ पर यूनिट। क्या मेरे पास वेरिएबल कॉस्ट है क्या पर यूनिट? बस ये वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट मिल जाएगा तो कंट्रीब्यूशन मिल जाएगा। समझ में आया? तो कंट्रीब्यूशन डिवाइड बाय सेल्स कर देंगे तो p v ratio मिल जाएगा, बट उसके बाद हमको fixed cost भी तो चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट। तो गाइस यही जो झपट है ये वेरिएबल कॉस्ट का सबसे बड़ा झोल झपट है। वेरिएबल कॉस्ट कैसे आए, समझ में आया? तो सबसे पहले हम लोग को निकालना पड़ेगा वेरिएबल कॉस्ट। क्या निकालना पड़ेगा? वेरिएबल कॉस्ट। क्योंकि ये वेरिएबल कॉस्ट मिलेगा तो ही जाके आप कंट्रीब्यूशन निकाल पाओगे, जब कंट्रीब्यूशन निकाल पाओगे तो ही जाके आपका सब होगा। बात समझ में आ गया? तो सबसे पहले हम लोग को वेरिएबल कॉस्ट निकालना है। क्या निकालना है? Variable cost. अब यहाँ पे सब में देखिए वेरिएबल कॉस्ट में क्या बोल रहा है, ध्यान से सुनना। कहीं पे वेरिएबल कॉस्ट रिलेटेड कोई जानकारी दी है? नहीं। तो वेरिएबल कॉस्ट का एक फॉर्मूला है, जब भी आपका आउटपुट दिख रहा है एट थाउजेंड यूनिट से अगर आपका आउटपुट बढ़ के ट्वेंटी थाउजेंड, जब भी आपका आउटपुट चेंज होता है ना, ओके, तो गाइस आपका वेरिएबल कॉस्ट निकालने का एक फॉर्मूला है, ध्यान देना, उसको मैं बता रहा हूँ कैसे। तो याद रखना, अगर आपको वेरिएबल कॉस्ट।
पर यूनिट निकालने का एक फॉर्मूला है, वो फॉर्मूला है change in cost divide by change in volume. समझ में आया? Change in cost divide by change in volume, ये याद रखना, ये फॉर्मूला है। अब ध्यान देना कैसे चेंज इन कॉस्ट, ओके चलिए अब देखिए कॉस्ट, यहाँ जो अमाउंट आएगा और यहाँ पे जो अमाउंट आएगा, इन दोनों की जो बीच का डिफरेंस है ना वो उसको न्यूमरेटर में लिख दीजिए, और चेंज इन वॉल्यूम इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वो डिनोमिनेटर में कर दीजिए, बस आ गया। समझ में आया क्या? वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट निकल जाएगा। तो ये वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट निकालने के लिए ये टेबल बनाया गया है। बात समझ में आ गया? क्या बोला? वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट का फॉर्मूला क्या है? Change in cost divide by change in volume. Change in cost कैसे आएगा? दिख रहा आठ हज़ार यूनिट की क्या कॉस्ट है वो बताइए, बीस हज़ार यूनिट की क्या कॉस्ट है वो बता दीजिए। समझ में आया? आठ हज़ार यूनिट की क्या कॉस्ट है वो बताइए, बीस हज़ार यूनिट को बनाने की कितनी कॉस्ट लग रही है ये बता दीजिए। इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वो यहाँ पे लिख दीजिए। सेम चेंज इन वॉल्यूम, दोनों के बीच का जो डिफरेंस है कितने का? ट्वेल्व थाउजेंड का, वो ट्वेल्व थाउजेंड नीचे लिख दीजिए। बात समझ में आ गया? आपको वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट मिल जाएगा। बात समझ में आ गया? जैसे वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट मिलेगा गाइस तो यहाँ पे आपको कॉन्ट्रीब्यूशन मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा? कॉन्ट्रीब्यूशन। जैसे कॉन्ट्रीब्यूशन मिल जाएगा गाइस तो आपको यहाँ पे दिख रहा है ये वाला फॉर्मूला कॉन्ट्रीब्यूशन हो जाएगा। बस फिर fixed cost निकालना रहेगा। क्या निकालना रहेगा? Fixed cost. तो fixed cost हम निकाल लेंगे। चलिए देखते हैं। सबसे फर्स्ट अभी ध्यान देना, ओके क्या बोला है उन्होंने? सेलिंग प्राइस बोला है फिफ्टीन रुपीज़, दिख रहा है? तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ पर यूनिट, यहाँ पे पंद्रह रुपया, आठ हज़ार और बीस हज़ार। चाहे आप आठ हज़ार यूनिट वाला माल बेचो तो भी पंद्रह रुपये भी बेचना है, अगर आप बीस हज़ार यूनिट बनाओगे तो भी आप पंद्रह के हिसाब से बेचोगे। बात समझ में आ गया? सेलिंग प्राइस क्या है? बट एक बात यहाँ पे ध्यान देना, उन्होंने बोला है जब आप आठ हज़ार यूनिट वाला बनाते हैं तो आप तो ध्यान देना। अब मुझे यहाँ पे बताइए, यहाँ पे आपको लॉस कितने रुपए का हो रहा है आठ हज़ार वाले यूनिट में? सर पाँच रुपए का लॉस हो रहा है। कितने रुपए का? पाँच रुपए का लॉस हो रहा है। ये बात समझ में आया? कितने रुपए का लॉस हो रहा है? पाँच रुपए का। ये कितने रुपए का लॉस हो रहा है? पाँच रुपए का। तो बताइए कॉस्ट कितना रहेगा सर? सर कॉस्ट ना, हाँ बताते हैं, चलिए देखिए यहाँ पे कितना रुपया रहेगा, जिसमें से इसको माइनस करो तो ये आ जाएगा। सर यहाँ पे रहेगा बीस रुपया। कॉस्ट आ गया क्या? बीस रुपया। बताइए एक यूनिट को बनाने के लिए बीस रुपया है, तो बताइए आठ हज़ार यूनिट को बनाने के लिए कितना रहेगा? मल्टीप्लाई कर दो ना, आठ हज़ार इंटू बीस, सर one lakh sixty thousand rupees आ गया। आ गया क्या अमाउंट? एक लाख साठ हज़ार रुपये की कॉस्ट। सेम अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, तो यहाँ पे देखिए सेलिंग प्राइस दोनों का पंद्रह रुपये ही है, क्यों ऑलरेडी लोग ने बोला पंद्रह रुपये में बेचते हैं। बट जब बीस हज़ार यूनिट बनाता है तो उसको प्रॉफिट होता है चार रुपये का, तो यहाँ पे प्रॉफिट कितने रुपये का है? चार रुपये का। तो बताइए उसके लिए कॉस्ट कितना रहेगा? सर यहाँ पे कॉस्ट रहेगा इलेवन रुपीज़ का, है ना। इलेवन में से चार को ऐड करोगे तब जाके पंद्रह रुपये हो जाएगा। बात समझ में आ गया?
ओके, यहाँ पे लॉस हो रहा था इसलिए मैंने ब्रैकेट किया था, यहाँ पे प्रॉफिट हो रहा है इसलिए मैंने इसको ब्रैकेट नहीं किया। बात समझ में आ गया। तो यहाँ पे कितना रहेगा 11, ये बात समझा। अब 11 को 20,000 से मल्टीप्लाई कीजिए, अमाउंट आ जाएगा, ये आ जाएगा 2,20,000। क्या हमें पता चल गया कॉस्ट? क्या हम चेंज इन कॉस्ट निकाल सकते हैं? हाँ सर, चेंज इन कॉस्ट इन दोनों के बीच का डिफरेंस, इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है बताइए सर? 60,000 रुपये का। अच्छा मैं आया। Change in volume, change in volume मतलब इन दोनों के बीच का डिफरेंस, 20,000 और 8,000 के बीच का डिफरेंस है 12,000, कितना है? हो गया फाइव रुपीज। क्या वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट आ गया क्या 5 रुपया? हाँ सर, यहाँ पे 5 रुपया लिख दीजिए, आ गया। तो वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट आ गया। क्या आपको कॉन्ट्रीब्यूशन मिल गया क्या सर? हाँ सर, मुझे 10 रुपये का कॉन्ट्रीब्यूशन मिल गया। सिंपल, आपको जब 10 रुपीज़ का कॉन्ट्रीब्यूशन मिल गया तो देखिए अब मुझे एक बात बताना, क्या p v ratio से दिख रहा है यहाँ पे कॉन्ट्रीब्यूशन के लिए बीईपी सेल इन यूनिट में fix cost divide by contribution per unit आप लिख सकते हो? हाँ सर, यहाँ पे कॉन्ट्रीब्यूशन पर यूनिट हमको मिल गया, कितना है बोलो सर? 10 रुपीज़। तो मैं यहाँ पे डिनोमिनेटर में 10 रुपीज़ लिख देता हूँ। बात समझ में आ गया। क्या हम लोग p v ratio निकाल सकते हैं क्या? ये वाला p v ratio, यहाँ पे p v ratio निकाल दो अमाउंट वाले के लिए। सर कैसे निकलेगा देखिए, contribution per unit divide by sales price per unit into 100, यही फॉर्मूला है ना, contribution per unit divide by sales price per unit. Contribution कितना 10 डिवाइड बाय सेलिंग प्राइस कितना है 15 इंटू 100। ओके, चलिए फटाफट निकालेंगे, इसका भी कैलकुलेट करेंगे हम लोग। तो गाइस ये आएगा 66.67 परसेंटेज। समझ में आया? 66.67 परसेंटेज आएगा। बात समझ में आ गया। क्या हम लोग ने यहाँ पे बीईपी सेल्स में हम लोग ने नीचे का डिनोमिनेटर वाला पार्ट निकाल लिया क्या? हाँ सर, आपने डिनोमिनेटर वाला पार्ट निकाल लिया 66.67 इंटू 100। समझ में आया। अब बचा न्यूमरेटर का fixed cost, बस ये दोनों बचा है ना। चलिए fixed cost कैसे निकलेगा देखिए, क्या आप ना गाइस किसी भी एक को ले लो टोटल कॉस्ट, चाहे आप 8,000 वाले का टोटल कॉस्ट ले लो या फिर आप दो बीस हज़ार वाले का टोटल कॉस्ट ले लो, किसका भी एक को कॉस्ट ले लो। तो मैं 8,000 वाले का टोटल कॉस्ट ले लेता हूँ। तो टोटल कॉस्ट कितना बताइए यहाँ पे सर? 1,60,000। ओके, मैंने कौन से कॉस्ट को लिया है? 8,000 वाले यूनिट के टोटल कॉस्ट को लिया, दिखा टोटल कॉस्ट। तो बताइए 8,000 यूनिट को बनाने के लिए वेरिएबल कॉस्ट कितना लगा रहेगा? सर एक यूनिट को बनाने के लिए वेरिएबल कॉस्ट लग रहा है 5 रुपया। तो बताइए 8,000 को बनाने के लिए कितना लगा रहेगा? एक यूनिट का 5 रुपया, तो 8,000 से मल्टीप्लाई कर दो। समझ में आया? तो एक यूनिट को बनाने के लिए आठ रुपये, सॉरी, एक यूनिट को बनाने के लिए 5 रुपया लग रहा है वेरिएबल कॉस्ट। तो ऐसे आपने 8,000 यूनिट बनाए, ओके, प्लस यहाँ पे fixed cost लिख दो, तो ये 1,60,000 तो बताइए यहाँ पे fixed cost प्लस ये कितना हो जाएगा सर 40,000। ये समझ में आया क्या? मतलब कि 8,000 यूनिट को, 8,000 यूनिट को बनाने के लिए वेरिएबल कॉस्ट लगा रहेगा 40,000 रुपये का। क्यों? वेरिएबल कॉस्ट एक यूनिट को बनाने के लिए कितना रुपया लग रहा है? 5 रुपया। तो ऐसे आपने 8,000 यूनिट बनाए रहेंगे ना वेरिएबल कॉस्ट, तो 8,000 यूनिट को बनाने के लिए वेरिएबल कॉस्ट कितना लगेगा? 40,000 रुपीज़। अब बताइए ये fixed cost को यहीं पे रहने दीजिए, ये अगर उस साइड जाएगा तो माइनस हो जाएगा, और वन लाख सिक्सटी में से ये 40,000 को माइनस करोगे तो 1,20,000 आएगा। क्या आपको fixed cost भी मिल गया क्या? हाँ सर हमको fixed cost भी मिल गया, दिख रहा है, मिल गया। सिंपल था, सिंपल था, कुछ किया मैंने नहीं। तो गाइस देखिए fixed cost आपको आ गया 1,20,000, तो यहाँ पे लिख दीजिए 1,20,000, डिवाइड कर लेना आपको अमाउंट मिल जाएगा। तो गाइस ये मिलेगा आपको 1,80,000 रुपीज़। कितना समझ में आया? अब यहाँ पे fixed cost को आप डिवाइड कर दीजिए 1,20,000, तो यहाँ पे आ जाएगा 12,000 यूनिट्स। समझ में आया क्या? जो हमको पूछा था हमने निकाल लिया। सिंपल था क्या? सारी चीज़ें सिंपल थी। समझ में आया क्या मैंने कैसे कैसे क्या किया? गाइस ये क्वेश्चन में वेरिएबल कॉस्ट नहीं दिया था, हम लोग ने वेरिएबल कॉस्ट को निकाला change in cost divide by change in volume करके। तो चेंज इन कॉस्ट हम लोग ने यहाँ से निकाला, दिख रहा है टोटल कॉस्ट इतने थी, इन दोनों के बीच का चेंज 60,000, इन दोनों के बीच का चेंज 12,000, तो डिवाइड किया 5 रुपये आ गए। इस 5 रुपये को यहाँ पे लिखा तो कॉन्ट्रीब्यूशन आया, कॉन्ट्रीब्यूशन की वजह से लिखा हम लोगों ने कॉन्ट्रीब्यूशन से यहाँ पे कॉन्ट्रीब्यूशन लिखा और कॉन्ट्रीब्यूशन के थ्रू हम लोग को मिल गया, तो हमने p v ratio निकाल लिया, तो p v ratio से हमने यहाँ पे ये भी लिख दिया। ये बात समझ में आ गया। अब हमको fixed cost निकालना था, तो देखिए किसी भी एक का टोटल कॉस्ट ले लीजिए, या तो 8,000 वाले का टोटल कॉस्ट ले लीजिए, चाहे आप 20,000 का, सेम आंसर आने वाला है fixed cost दोनों का। ओके, तो मैंने 8,000 वाले का टोटल कॉस्ट लिया, 1,60,000 टोटल कॉस्ट है। मैंने total cost is equal to क्या होता है, fix cost plus variable cost. तो बताइए ओके, 8,000 यूनिट को बनाने के लिए वेरिएबल कॉस्ट एक का कितना लग रहा है, 5 रुपया लग रहा है वेरिएबल कॉस्ट एक यूनिट को, तो ऐसे आपने कितने यूनिट बनाए रहेंगे 8,000, तो मल्टीप्लाई कर दीजिए तो टोटल वेरिएबल कॉस्ट कितना हो गया 40,000। तो 40,000 में से 1,60,000 को माइनस कर दीजिए, fixed cost आ गया, एंड fixed cost आ गया तो यहाँ पे पुट कर दीजिए fixed cost की वैल्यू, आपको आ जाएगा वी पी सेल्स की रुपीज़, और यहाँ पे भी पुट कर दीजिए इन यूनिट। समझ में सिंपल क्वेश्चन था, कुछ था क्या नहीं था। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15। देखिए क्वेश्चन नंबर 15 क्या बोल रहा है, ध्यान से देखो। ओके देखिए बोल रहा है from the following calculate contribution per unit. Okay हम लोगों को बोला कंट्रीब्यूशन पर यूनिट निकालिए, दूसरा बोल रहा है मार्जिन ऑफ सेफ्टी निकालिए क्या होगा, एंड बोल रहा है volume of sales to earn a profit of rupees 24,000। बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछ रहा है कि सेल्स बताइए कितना होगा, वॉल्यूम ऑफ सेल्स कितना होगा बोल रहा है। ओके वॉल्यूम ऑफ सेल्स कितना होगा अगर आपका प्रॉफिट 24,000 रुपये का हो रहा है। ओके मतलब सेल्स कितना रुपया होगा आपका प्रॉफिट अगर 24,000 रुपये का है तो। चलिए देखिए total fixed cost, total fixed cost कितना 18,000, ये अमाउंट कॉलम में जाएगा, रुपीस में लिखा है तो fixed cost यहाँ पे अमाउंट कॉलम में लिख दीजिए। आगे बोला है total variable cost, amount column में रुपीस लिखा है तो अमाउंट कॉलम में लिखिए।
समझ में आया सर? यहाँ पे आपने तीन क्यों बनाया, पर यूनिट, यूनिट अमाउंट। देखिए गाइस यहाँ पे यूनिट सोल्ड दिया है, इसलिए मैंने ये यूनिट वाला कॉलम बनाया है। बात समझ में आ गया? समझ में आया? आगे क्या बोला है, टोटल सेल्स कितने रुपए का है सर? पचास हज़ार रुपये का। तो टोटल सेल्स यहाँ पे पचास हज़ार रुपये लिख दी। मुझे एक बात बताना, पचास हज़ार में से तीस हज़ार माइनस करोगे तो कितना मिलेगा सर? ट्वेंटी थाउजेंड मिलेगा। बात समझ में आ गया? और सर ट्वेंटी थाउजेंड में से एटीन थाउजेंड को माइनस करोगे तो कितना मिलेगा प्रॉफिट? टू थाउजेंड। ये बात समझ में आ गया क्या? यहाँ तक सबको समझा? बोलो हाँ सर। यहाँ तक समझा? बोलो हाँ सर। आगे देखिए, अब बात करते हैं, हम लोग को बोला है कंट्रीब्यूशन उनको किसमें चाहिए? पर यूनिट में चाहिए। कंट्रीब्यूशन किसमें चाहिए रे बाबा? पर यूनिट। तो पर यूनिट मतलब कितना? अब बताइए कितना यूनिट सोल्ड कर रहे हो सर? आप बना रहे हो बीस हज़ार यूनिट, तो बीस हज़ार यूनिट सोल्ड भी करोगे। तो बताइए यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड यूनिट्स, बताइए पर यूनिट कितना होगा sales, sales price per unit कितना होगा? देखिए बीस हज़ार यूनिट को आपने पचास हज़ार रुपये में बेचा है, तो एक यूनिट को आपको कितने रुपये में बेच रहे हो? बात समझ में आ गया? तो पचास हज़ार को इस बीस हज़ार से डिवाइड कर दीजिए, पचास हज़ार को इस बीस हज़ार से डिवाइड कीजिए, पर यूनिट मिल जाएगा। तो fifty thousand divide by twenty thousand करोगे तो आएगा टू पॉइंट फाइव। समझा? अब बताइए जितना आपने बेचा है उतने के लिए ही तो वेरिएबल कॉस्ट भी आएगी, तो वेरिएबल कॉस्ट भी कितने यूनिट के लिए आएगी? जितनी यूनिट आपने बेचा उतने यूनिट के लिए वेरिएबल कॉस्ट भी कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो बताइए बीस हज़ार यूनिट को बनाने के लिए आपकी वेरिएबल कॉस्ट इतना लग रहा है, तो एक यूनिट को बनाने के लिए कितना लगेगा? तो तीस हज़ार को डिवाइड कर दीजिए बीस हज़ार से, आ जाएगा वेरिएबल कॉस्ट, ये आ जाएगा वन पॉइंट फाइव। बात समझ में आ गया? अरे ऑलरेडी कॉस्ट में तुम लोगों ने किया रहेगा, बहुत बार किया रहेगा। बात समझ में आ गया पर यूनिट कैसे निकाल रहे हैं? अब बताइए यहाँ पे कितना आ जाएगा? टू पॉइंट फाइव में से वन पॉइंट फाइव को माइनस कीजिए, आपको मिल जाएगा वन रुपीज़। क्या हमने कॉन्ट्रीब्यूशन पर यूनिट निकाल दिया क्या? हाँ सर, हमने कॉन्ट्रीब्यूशन पर यूनिट निकाल दिया। तो आंसर लिख दीजिए यहाँ पे, फर्स्ट वाले का आंसर कितना है? रुपीज़ आ गया फर्स्ट आंसर। समझ में आया? फर्स्ट आंसर आ गया कॉन्ट्रीब्यूशन। आगे क्या बोला है? मार्जिन ऑफ सेफ्टी। चलिए मार्जिन ऑफ सेफ्टी निकालना है, मैंने आपको बताया मार्जिन ऑफ सेफ्टी का फॉर्मूला, तीन फॉर्मूले तो उसमें से कोई भी एक फॉर्मूला होगा। Margin of safety is equal क्या होता है बोलिए? Profit divide by PV ratio into hundred. क्या आपके पास क्वेश्चन में प्रॉफिट है? हाँ सर, अभी तो प्रॉफिट निकाला हम लोग ने दो हज़ार रुपये का, दिख रहा है प्रॉफिट दो हज़ार रुपये का है। क्या आपके पास p v ratio है क्या? ओ शिट, pv ratio नहीं। क्या हम pv ratio निकाल लेंगे? हाँ सर, हम pv ratio निकाल लेंगे। तो पहले pv ratio निकालो। समझ में आया क्या? pv ratio का फॉर्मूला क्या होता है? Contribution divide by sales into hundred. बताइए कॉन्ट्रीब्यूशन कितना है बोलो, दिख रहा है कॉन्ट्रीब्यूशन बीस हज़ार रुपये का है। ओके, कॉन्ट्रीब्यूशन ले लीजिए बीस हज़ार रुपया, डिवाइड बाय सेल्स कितना है पचास हज़ार, इंटू हंड्रेड कर दीजिए, आपको आ जाएगा pv ratio forty percent.
कितना आ जाएगा? फोर्टी परसेंट। क्या p v ratio आ गया? चाहिए तो आप ये डिवाइड बाई ये करके इंटू हंड्रेड करोगे तो भी वही आएगा फोर्टी परसेंट। क्या हमें p v ratio मिल गया क्या? हाँ सर, मुझे p v ratio मिल गया फोर्टी परसेंट, मतलब इंटू हंड्रेड कर दीजिए। क्या मुझे मार्जिन ऑफ सेफ्टी मिल गया? हाँ सर, मुझे मार्जिन ऑफ सेफ्टी मिल गया रुपीज़ फाइव थाउजेंड का। समझ में आया? क्या हमने एम ओ एस निकाल दिया? हाँ सर, हमने एम ओ एस निकाल दिया। बात समझ में आ गया क्या? बात समझा? बोलो हाँ। सिंपल था कुछ आ गया नहीं। थर्ड देखिए क्या बोला निकालने के लिए। थर्ड बोला है बताइए वॉल्यूम ऑफ सेल्स कितना होगा अगर आपको प्रॉफिट चौबीस हज़ार का हुआ है तो। सेम थर्ड वाला सिंपल है रे बाबा, रिक्वायर्ड सेल्स पूछ रहा है अपन को, पूछ रहा है कि बताइए सेल्स कितना होगा अगर हम प्रॉफिट चौबीस हज़ार का कमाएंगे तो। ओके, तो हमने उन्हें पढ़ा है रिक्वायर्ड सेल्स। चलिए required sales is equal to क्या होता है बताइए, fix cost plus profit divide by PV ratio into hundred. Okay, तो fixed cost कितना बताइए, दिख रहा है fixed cost कितना है सर, एटीन थाउजेंड रुपीज़। चलिए क्या प्रॉफिट उन लोग ने बोला? हाँ सर प्रॉफिट अगर आपको चौबीस हज़ार चाहिए तो प्रॉफिट यहाँ पे कितना लिखना पड़ेगा समझ में? अगर आपको चौबीस हज़ार का प्रॉफिट कमाना है तो सेल्स बताइए कितना करना पड़ेगा, यही बोल रहा है यहाँ पे। ओके, p v ratio कितना है फोर्टी परसेंट, यहाँ पे हंड्रेड कर दीजिए। इसका पूरा कैलकुलेशन कीजिए गाइस। अगर आप पूरा कैलकुलेशन करते हैं तो ये हो जाएगा forty two thousand divide by forty into hundred. आप करेंगे तो आपको मिलेगा rupees one lakh five thousand rupees. इसको हम लोग बोलेंगे रिक्वायर्ड सेल्स, हमें इतना सेल्स करना होगा। अगर हम एक लाख पाँच हज़ार रुपये का सेल्स करते हैं तो हमको प्रॉफिट कितने का मिलेगा, चौबीस हज़ार रुपये का प्रॉफिट मिल जाएगा। बात समझ में आ गया? सिंपल था क्या क्वेश्चन? कुछ नहीं दिख रहा है, सिंपल सिंपल क्वेश्चन है। खाली ये आपको पता लगाना है थर्ड वाले में क्या वॉल्यूम ऑफ सेल्स पूछा, मतलब सेल्स कितना होगा बोला है अगर आप प्रॉफिट आपको चौबीस हज़ार का चाहिए तो। समझ में आया? तो रिक्वायर्ड सेल्स का एक फार्मूला, सेल्स ऑफ प्रॉफिट दिखता है तो आपको रिक्वायर्ड सेल्स वाला ही फार्मूला लगाना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सिक्सटीन वाला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटीन वाला क्या बोल रहा है, दिख रहा है following information is available in respect of G limited and D limited. चलिए दो लिमिटेड है, मतलब यहाँ पे आपको दो दोनों लिमिटेड का है, एक जी लिमिटेड का, एक बार फिर से डी लिमिटेड का। ओके, तो देखिए सेल्स कितना है इलेवन लाख और डी लिमिटेड का है फोर्टीन लाख। वेरिएबल कॉस्ट है एट लाख एटी थाउजेंड, ये टेन लाख फिफ्टी थाउजेंड, प्रॉफिट है one lakh twenty thousand, two lakh. Calculate करने के लिए बोला p v ratio निकालिए बोथ कंपनी, दोनों कंपनी का निकालना है। fixed cost दोनों कंपनी का बताना है, break even point दोनों कंपनी का बनाना है, सेल्स टू अर्न प्रॉफिट बोल रहा है कि सेल्स बताइए कितना होगा अगर प्रॉफिट दो लाख दस हज़ार का हो रहा है बाय ईच कंपनी। ओके, दोनों कंपनी का आपको प्रॉफिट दे दिया है दो लाख दस हज़ार, दो लाख दस हज़ार, आपको दोनों कंपनी का सेल्स बताना है कितना होगा। आगे बोला margin of safety D limited company का बताना है। ओके, TYBCom अक्टूबर 2010 और TYBM मई 2018 में आया हुआ क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है गाइस, कुछ नहीं है इसके अंदर। चलिए सबसे फर्स्ट सेल्स जी लिमिटेड का पता है, जी लिमिटेड ने कितना सेल्स किया सर? 11 लाख का। चलिए डी लिमिटेड ने कितना किया सर? 14 लाख का। हर क्वेश्चन में टेबल बनाना, हर क्वेश्चन में ये टेबल बनाना मैंने बताया था। चलिए वेरिएबल कॉस्ट देखिए कितना सर, इसका 8,80,000 और इसका है 10,50,000। समझ में आया? थोड़ा बड़ा कर देता था कि आप लोगों को दिखे। कंट्रीब्यूशन कितना आएगा बोलिए, इसमें से इसको माइनस कीजिएगा, इस कंट्रीब्यूशन आ जाएगा 2,20,000 और 14 लाख में से 10,50,000 माइनस करोगे तो आएगा 3,50,000। क्या क्वेश्चन में fixed cost दिया है सर? fixed cost नहीं दिया बट प्रॉफिट दे दिया है। चलिए प्रॉफिट लिख दीजिए यहाँ पे 1,20,000 और इसका कितना सर? 2 लाख। क्या हम fixed cost नहीं निकाल लेंगे सर? निकाल लेंगे। इसमें से कितना माइनस करें कि ये आ जाए, इसमें से कितना माइनस करें ये आ जाए। अरे सिंपल है ना यार। ओके वही कर दीजिए ना, 2,20,000 में से इसको माइनस कर दीजिए, वो अमाउंट यही रहेगा। 2,20,000 में से 1,20,000 माइनस कर दीजिए, कितना मिलेगा बोलिए? 1 लाख रुपीज़। सेम 3,50,000 में से आप ये 2 लाख को माइनस कर दीजिए, ये अमाउंट मिल जाएगा। समझ में आया क्या? 1,50,000। क्या हमने fixed cost निकाल लिया? क्या हमने ये सेकेंड वाला पॉइंट निकाल लिया क्या बाबा? ये सेकेंड वाला हो गया अपना। fixed cost दोनों कंपनी का दिखा, एक कंपनी का 1 लाख रुपए, एक कंपनी का 1,50,000 रुपये निकाल ली। ओके, बहुत सारे क्वेश्चन, बहुत सारे बच्चों का एक क्वेश्चन आएगा, सर आपने बताया था fixed cost सबका सेम रहता है, इधर भी सेम इधर भी सेम। अरे बाबा कंपनी अलग है, ईयर नहीं है, ये ईयर नहीं लिखा है। ओके, जैसा अभी 6 महीने का था ना, first half year second half year दोनों जगह पे सेम सेम था। यहाँ पे देखिए ये कंपनी अलग है और ये कंपनी अलग है, दोनों कंपनी का अलग अलग भी है, तो दोनों पे कंपनी का fixed cost भी अलग अलग रहेगा। बात समझ में आ गया? ओके, तो यहाँ पे 1 लाख और इसका 1,50,000, ये खत्म हो गया। अब दोनों कंपनी का हम लोग p v ratio निकाल लेते हैं ना, कॉन्ट्रीब्यूशन ये डिवाइड बाय सेल्स कर देंगे तो ये फर्स्ट कंपनी का मिल जाएगा जी लिमिटेड का, और ये डिवाइड बाय 14 लाख कर देंगे तो डी लिमिटेड का मिल जाएगा। चलिए देखिए, तो जी लिमिटेड का निकालना है तो contribution divide by sales, PV ratio के लिए तो कॉन्ट्रीब्यूशन कितना बोलिए sir? 2,20,000 divide by 11 lakh sales कितना है जी लिमिटेड का, 11 लाख इंटू 100 कर दीजिए। तो गाइज ये करोगे तो आपको आएगा 20%। सेम डी लिमिटेड का भी करिए, डी लिमिटेड का कितना है contribution sir? 3,50,000। Okay, D limited का सेल्स कितना भैया? 14 लाख।
इंटू हंड्रेड कर दीजिए, ये आ जाएगा ट्वेंटी फाइव परसेंट। चलिए गाइस क्या हमने दोनों निकाल लिया, p v ratio भी निकाल लिया, मतलब ये वाला काम काम खत्म। अब break even point निकालना है बहुत कंपनी का, तो चलिए तो देखिए fixed cost मैंने निकाल दिया ऑलरेडी, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ वन लाख, वन लाख और वन लाख फिफ्टी थाउजेंड मैंने निकाला जो सेकंड यहाँ पे यहीं पे लिख देता हूँ वन लाख और वन लाख फिफ्टी थाउजेंड हमने निकाल दिया ये। थर्ड बीईपी सेल्स चाहिए दोनों कंपनी का, तो दिख रहा है बीईपी सेल्स का formula fix cost divide by PV ratio into hundred. तो जी लिमिटेड का निकालते हैं फटाफट। चलिए जी लिमिटेड का fixed cost कितना बोलिए सर, वन लाख अभी ऊपर लिखा हम लोग ने, दिख रहा है यहाँ पे। और बताइए जी लिमिटेड का p v ratio कितना, जी लिमिटेड का p v ratio है ट्वेंटी परसेंट, दिख रहा है यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट। चलिए इंटू हंड्रेड कर दीजिए, ये बात समझ में आ गया। तो जैसे आप इंटू हंड्रेड करेंगे तो गाइज आपको मिल जाएगा ये, ओके बीईपी सेल्स आपको आएगा रुपीज़ फाइव लाख। सेम आपको डी लिमिटेड का भी करना है। डी लिमिटेड का फिक्स fixed cost कितना बोलिए सर, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड और उसका p v ratio कितना है ट्वेंटी फाइव परसेंट। चलिए तो देखिए ठीक one lakh fifty thousand divide by twenty five into hundred करोगे तो गाइज यहाँ पे आपको मिलेगा ये रुपीज़ सिक्स लाख। ये बात समझ में आ गया। क्या हमारा डी लिमिटेड भी हो गया। फोर्थ हम लोग का थर्ड वाला ये खत्म हो गया, देख लीजिए थर्ड भी खत्म। अब फोर्थ क्या करना है, सेल्स। बोलना है सेल्स कितना होगा अगर आपको प्रॉफिट दो लाख दस हज़ार का कमाना है तो। चलिए कोई बात नहीं, दोनों कंपनी का निकालना है। सेम सेल्स का फॉर्मूला दिख रहा है, सेल्स क्या होगा प्रॉफिट अगर, तो यही सेम फॉर्मूला लगता है हमने दिखाया था। तो चलिए जी लिमिटेड का fixed cost कितना बताइए, तो जी लिमिटेड का fixed cost है दस लाख रुपया, sorry one lakh rupees plus desire profit कितना बोलिए, आपको कितना चाहिए दो लाख दस हज़ार रुपया लिखा है ना यहीं पे, आपको कमाना कितना, डिजायर कितना है आपका, अच्छा कितनी कमाने की दो लाख दस हज़ार डिवाइड बाय जी लिमिटेड का p v ratio कितना है, जी लिमिटेड वाला देखना, जी लिमिटेड का pv ratio twenty percent, twenty into hundred कर दो। ओके तो गाइज ये आ जाएगा आपका रिक्वायर्ड सेल्स जो आएगा fifteen lakh fifty thousand rupees. Same आपको डी लिमिटेड का करना है तो डी लिमिटेड का fixed cost कितना बताइए, डी लिमिटेड का fixed cost है one lakh fifty thousand plus इसको भी चाहिए दो लाख दस हज़ार रुपये का डिजायर प्रॉफिट, और इसका p v ratio कितना था डी लिमिटेड का सर ट्वेंटी फाइव परसेंट, कितना था टू हंड्रेड कर दीजिए, ये हो जाएगा रुपीज़ फोर्टीन लाख फोर्टी थाउजेंड।
समझ में आया क्या? हमने सेल्स वाला भी कर लिया, ये वाला भी जी लिमिटेड का कर लिया और सेल्स हमने डी लिमिटेड का भी कर लिया। बात समझ में आ गया? नेक्स्ट लास्ट एंड फाइनल आपको बोला है लोग ने, दिख रहा है यहाँ पे मार्जिन ऑफ सेफ्टी निकालिए सिर्फ डी लिमिटेड का। चलिए मार्जिन ऑफ सेफ्टी निकाल लेते हैं डी लिमिटेड का। मार्जिन ऑफ सेफ्टी अगर मुझे डी लिमिटेड का चाहिए तो फॉर्मूला क्या है? Actual sales minus BP sales. चलिए एक्चुअल सेल्स कितना है डी लिमिटेड का देख लीजिए, दिख रहा है डी लिमिटेड का एक्चुअल सेल्स कितना है? 14 लाख। दिख रहा है डी लिमिटेड का एक्चुअल सेल्स कितना है? 14 लाख। चलिए तो डी लिमिटेड का एक्चुअल सेल्स है 14 लाख माइनस बीईपी सेल्स करना है ना। चलिए बीईपी सेल्स देखिए डी लिमिटेड का दिख रहा है यहाँ पे, बीईपी सेल्स डी लिमिटेड का कितना है? 6 लाख। चलिए तो बताइए कितना आ जाएगा? रुपीज़ 8 लाख। समझ में आया? रुपीज़ 8 लाख। खत्म गाइस, सारी चीज़ें हमने कर दिया। क्वेश्चन नंबर 16 तक हमने कंप्लीट कर लिया। सिंपल सिंपल क्वेश्चन तक कुछ भी नहीं थे, एक दो बार देखेंगे आपको सारे के सारे क्वेश्चन आ जाएंगे। समझ में आया? हमने ये पूरे के पूरे कर लिए, हमने p v ratio निकाल लिया, हमने fixed cost निकाल लिया, हमने ब्रेक इवन निकाल लिया, हमने सेल्स टू वन निकाल दिया। जब भी सेल्स टू वन रहेगा तो आपको पता है रिक्वायर्ड सेल्स वाला ही फॉर्मूला लगाना है। जहाँ पे सेल्स और प्रॉफिट की बात कर रहा है तो आपको कौन सा फॉर्मूला लगाना है? रिक्वायर्ड सेल्स वाला ही। मार्जिन ऑफ सेफ्टी का फॉर्मूला आपको पता ही है, actual sales minus BP sales लगा दीजिए ये वाला फॉर्मूला, या फिर profit divide by PV ratio into 100 कर दीजिए। तो यहाँ पे दो कंपनी थी, दोनों का अलग अलग निकालना था, मैंने दोनों का अलग अलग निकाला। ये दो बार एग्जाम में पूछ चुका है। ओके, बात समझ में आ गया गाइस। कम से कम 15 मार्क का क्वेश्चन था ये, 15 मार्क का क्वेश्चन, हर एक थ्री थ्री मार्क के रहते हैं, 15 मार्क के क्वेश्चन थे। अब तो ये 20 मार्क्स के हो जाएंगे अगर आएंगे तो। समझ में सिंपल था क्या क्वेश्चन? तो आज के लिए इस लेक्चर में हम लोग यहाँ तक क्लोज करते हैं। आप ध्यान देना, नेक्स्ट लेक्चर में आप चालू करेंगे from data for the 2 periods, ठीक है, जहाँ पे दो पीरियड रहेगा 2012 2013, अलग अलग ईयर के, यहाँ से क्वेश्चन अलग रहेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट है 17 से लेके 25 26 तक के क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछता है। TYBCom का तो फेवरेट है नहीं, हर साल पूछता ही। समझ में आया? तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Bye bye and take care everyone.